एवरीवन, आज के वीडियो में हम जानेंगे hydraulic cylinder के बारे में। hydraulic cylinder क्या होता है? एक hydraulic cylinder एक महत्वपूर्ण hydraulic घटक है, यानी कि एक महत्वपूर्ण hydraulic कंपोनेंट्स है। यह एक hydraulic कंज्यूमर के रूप में कार्य करता है जो hydraulic फ्लूइड की ऊर्जा को एक एनर्जी या वर्क के रूप में कन्वर्ट करता है। इसका इनपुट वैल्यू hydraulic cylinder के पिस्टन की सतह पर hydraulic फ्लूइड का लगने वाला प्रेशर होता है, यानी कि hydraulic cylinder के जो अंदर जो पिस्टन होता है उस पर जितना hydraulic फ्लूइड का प्रेशर बनेगा उतना ही वो, वो वर्क में कन्वर्ट होगा। यह पिस्टन और पिस्टन रॉड के एक लीनियर मूवमेंट का कारण बनता है, यानी कि जो प्रेशर बनेगा उसके कारण एक लीनियर मूवमेंट होगा जिसके कारण हमको वर्क मिलेगा, जो कि एक लोड लोड से जुड़ा होता है। इसलिए hydraulic फ्लूइड ऊर्जा एक कन्वर्टेबल पावर में बदल जाती है जो एक सीधी रेखा में कार्य करती है। hydraulic माध्यम आमतौर पर मिनरल ऑयल होता है और hydraulic सिंथेटिक तेल या पायस, साथ ही पानी या वाटर हाइड्रोलिक्स में भी उपयोग किया जाता है। इसमें मतलब कि शॉर्टकट में यह है कि पिस्टन में जितना पिस्टन के सरफेस में जितना प्रेशर पड़ेगा उतना हम लोड को, लोड या वर्क में उसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं एक लीनियर मूवमेंट में। Hydraulic cylinders components, hydraulic cylinder के कंपोनेंट्स क्या-क्या होते हैं ये उसके एक डायग्राम देख लीजिए। इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं। पिस्टन रॉड होता है, वाइपर होता है, रॉड सील होता है, कैप होता है, रॉड बियरिंग होता है, सिलेंडर ट्यूब होता है, ब्रांच पाइप होते हैं, बेस होता है, nut, piston, O ring, piston bearing, piston seal होता है, वाशर होता है। इसके अलावा और भी कुछ कुछ होते हैं, इसके बारे में हम बाद में डिटेल करेंगे। जैसे माउंटिंग पोजीशन अलग-अलग होते हैं, उसके उसके बारे में भी अलग, उसके बारे में कई डिटेल होते हैं। फिर hydraulic cylinder के जो कंप जो होते हैं मेन, उसमें दो दो एलिमेंट्स मिलके बने होता है। एक होता है बैरल और एक होता है पिस्टन। बैरल यानी कि जो सिलेंडर का जो ऊपर वाला कवर, और पिस्टन यानी कि उसके अंदर जो मूवमेंट मूवेबल जो पार्ट होता है वो पिस्टन कहलाता है। तो पिस्टन पिस्टन रॉड से जुड़ा होता है। सिलेंडर बॉटम और उसका हेड दोनों बंद किए जाते हैं। जो बैरल के जो बॉटम और टॉप होते हैं दोनों को मतलब कवर लगा के उसको वेल्डेड वेल्डिंग कर दिया जाता है या तो बंद कर दिया जाता है। और इसके और इसके बीच में अपना पिस्टन मूव मूवमेंट करता है। और एक एक के एक मतलब एक एंड पे हम उसमें एक आई बनाते हैं या फिर एक पासिंग देते हैं जिसे रॉड अंदर या बाहर जा सके।
तो पिस्टन पिस्टन जो होता है वो उसमें एक सील लगा होता है, स्लाइडिंग रिंग लगाता है। और पिस्टन जो अंदर के जो चैम जो बैरल होता है उसको दो चैम्बर में डिवाइड करता है। एक होता है लोअर प्रेशर चैम्बर और एक होता है अपर पिस्टन और रॉड चैम्बर। तो hydraulic प्रेशर जो जनरेट होता है पिस्टन के मूवमेंट के कारण वो जनरेट होता है, मतलब hydraulic प्रेशर के कारण पिस्टन में मूवमेंट जनरेट होता है और वो एक लीनियर डायरेक्शन में मूवमेंट करता है। और इस टाइप के जो सिलेंडर होते हैं उसको डबल एक्टिंग hydraulic cylinder भी कहा जाता है। तो इसके कंपोनेंट्स के डिस्क्रिप्शन, तो hydraulic cylinder का बैरल, बैरल आपको बता चुका हूँ, ये एक सीमलेस फोर्ज ट्यूब होता है जो अंदर से खोखला होता है। hydraulic cylinder का जो बेस, बेस यानी कि जो दोनों आ, का सिलेंडर के जो मतलब कि टॉप बॉटम और हेड जो क्लोज किया जाता है उसी में से जो बॉटम वाले को बेस कहते हैं। Hydraulic cylinder हेड, जो हेड होता है उसमें एक स्क्रू कनेक्शन डाल दिया जाता है और इसमें एक या तो उसमें एक वेल्डिंग कर देते हैं कनेक्शन के लिए, या एक बैरल में स्प्रिंग रिंग लगा के उसमें, और इसी से पिस्टन का मतलब इसमें रॉड सील वाइपर या ग्लैंड भर दिया जाता है और इसी में अपना पिस्टन मूवमेंट लीनियर मोशन इसी के थ्रू करता है। इसी के through rod seal piston rod piston से जुड़ा होता है और उसी में वो अंदर बाहर मतलब कि मूवमेंट करता है। और <clears throat> hydraulic cylinder का पिस्टन, पिस्टन ये आपको पहले बता चुका हूँ, पिस्टन जो होता है वो इसका मतलब इसका जो इसका ये अपना जो चैम्बर हो अपना जो बोर होता है, बोर के साइज़ में ही होता है पिस्टन, उसका मतलब कि ओडी और अपना बैरल के बोर के बराबर होता है। और इस ये अपना जो बैरल होता है उसको दो चैम्बर में डिवाइड करता है। और इसमें जो होता है एक सील गाइड लगा होता है और गाइड रिंग लगा होता है जो कि एक चैम्बर से दूसरे चैम्बर में ऑयल को पासिंग थ्रू यानी कि जाने से रोकता है और जिसके कारण प्रेशर जनरेट होता है और उसमें ये अपना प्रेशर के कारण पिस्टन मूवमेंट होता है और ये लोड को लीनियर मूवमेंट में कन्वर्ट करता है। Hydraulic cylinder piston rod, तो पिस्टन रॉड वही सिंपल सी है, ये जो उसमें पिस्टन रॉड आपका जो पिस्टन से जो कनेक्ट कनेक्शन के लिए जो दिया जाता है, जो पिस्टन से कनेक्ट होता है जो रॉड, ये हाई टॉलरेंस का होता है, hard chrome plated cold rolled steel का बना होता है और इसका एक साइड अपना पिस्टन से जुड़ा होता है और दूसरा अपना अपना जो भी लोड रहता है या जिस कोई भी इक्विपमेंट से जिसमें हमको मूवमेंट देना है उसे जो कनेक्शन जुड़ा होता है।
और इसके पिस्टन मतलब ये इसका जो पिस्टन रॉड होता है वो टेम्पर्ड, डबल क्रोम्ड और होता है, स्टेनलेस स्टील का बना होता है। और welded port, welded port simple सी है, इसमें जो बैरल बैरल में दो पोर्ट दिया जाता है या जनरली एक पोर्ट भी दिया जाता है। जो सिंग, सिंगल, अगर सिंगल पोर्ट दिया तो सिंगल एक्टिंग सिलेंडर कहलाएगा, डबल पोर्ट है तो डबल एक्टिंग सिलेंडर होता है, जिसमें हम ऑयल को, ऑयल मतलब कि बैरल में ऑयल फ्लो देने के लिए जितने पोर्ट दिए रहते हैं उसमें उसको ये जो मीडियम रहता है उसको हम वेल्डिंग के थ्रू या अलग जो भी अलग माध्यम से हम उसमें पोर्ट बनाए रहते हैं, जिससे हम हॉस कनेक्शन या दिए जाते हैं, जिससे फ्लूइड उसमें फ्लो हो सके। सिलेंडर सील, तो इसमें कई प्रकार के सिलेंडर सील होते हैं। तो उनके मतलब जैसे उसके में शेप के हिसाब से मटेरियल होता है या इंस्टॉलेशन मेथड के हिसाब से अलग अलग इसके सिलेंडर के सील होते हैं, और उसमें अलग अलग टेम्परेचर के रेंज और प्रेशर इसमें भी डिपेंड किया जाता है। रॉड एंड, रॉड एंड जो होता है मतलब कि ये उसमें सिलेंडर में कनेक्शन के लिए दिया जाता है। Self locking nut, self locking nut जो होता है वो पिस्टन और पिस्टन रॉड में को लॉक करने के लिए लगाया जाता है, जो जो कि जिससे कि अपना दोनों अपना अलग ना हो जाए, इसके लिए सेल्फ लॉकिंग नट लगाया जाता है पिस्टन और पिस्टन रॉड कनेक्ट को कनेक्ट रखने के लिए। स्प्रिंग रिंग, ये अपना पिस्टन के पिस्टन के जो मूवमेंट को या स्ट्रोक को लिमिट में रखने के लिए इसको स्प्रिंग रिंग का यूज़ किया जाता है, ताकि ये अपना डेड बॉटम पे मतलब कि एक लास्ट एंडिंग तक ना पहुँच जाए। जैसे अगर लास्ट एंडिंग तक पहुँच जाएगा तो वहाँ पर फिर अपना ऑयल फ्लो वहाँ पर नहीं हो पाएगा और इसमें मूवमेंट नहीं हो पाएगा, जिसके कारण सिलेंडर फंस जाएगा, इसलिए वहाँ स्प्रिंग रिंग दिया जाता है। सिलेंडर ट्रूनियन, सिलेंडर ट्रूनियन यानी कि हमको इस एक इंस्टॉलेशन टाइप होता है, जैसे कई बार देखे होंगे सिलेंडर को कहीं पर हम इंस्टॉल करने के लिए वहाँ ट्रूनियन दिया जाता है, तो इसे हम वहाँ पर एक पाइवट पाइवट पोजीशन होता है, पाइवट कनेक्शन हो, होता है पोजीशन, उसमें एक ट्रूनियन टाइप होता है, इसमें जैसे सिलेंडर के बीचों बीच में ये लगाया जाता है। और सिलेंडर फ्लेंज, तो सिलेंडर फ्लेंज यानी कि सिलेंडर के आगे या पीछे में एक फ्लेंज लगा दिया जाता है जो कि हमको कहीं भी इंस्टॉल करना है। ये एक ट्रूनियन टाइप से, ये भी एक इंस्टॉलेशन टाइप हो गया। हम कहीं भी जैसे आगे हम लगाना है तो फेस सिलेंडर के टॉप हेड पे एक फ्लेंज अटैच कर दिया, उसको कहीं भी जाके इंस्टॉल या हमको फिक्स करना है वहाँ लगा दिए बोल्ट के थ्रू, तो ये सिलेंडर फ्लेंज वो कहलाता है।
स्क्रू प्लग जो हम वेल्डेड पॉट जो दिए होते हैं उसमें इम्प्योरिटीज़ या डस्ट से बचाने के लिए वहाँ पर हम स्क्रू प्लग लगाते हैं। और बुशेस ट्रूनियन या ट्रूनियन या फिर हमारे जो पिस्टन रॉड में जो क्लेविस होता है तो वहाँ पर हम डायरेक्ट फ्रिक्शन से बचाने के लिए वहाँ बुशेस यूज करते हैं। और स्लाइडिंग बेयरिंग स्लाइडिंग बेयरिंग क्या होता है, उसको सिलेंडर के हेड में लगाया जाता है, जो कि जो मूवेबल पार्ट और जो स्टेबल पार्ट है दोनों को कनेक्शन डायरेक्ट कांटेक्ट होने से बचाता है। तो ये हमारा इस hydraulic cylinder उसके कंपोनेंट्स के बारे में था। अगले अगले वीडियो में या जब भी अगले वीडियो में देखेंगे या जब भी मौका मिले तब देखेंगे इसमें इसके इंस्टॉलेशन पोजीशन या इंस्टॉलेशन मेथड के बारे में, इसके माउंटिंग पोजीशन क्या क्या होते हैं इसके बारे में देखेंगे। Thank you.